नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया न्यूज में। मैं हूं आपके साथ रिया पांडे। बॉलीवुड के जाने माने शाहरुख खान इन दिनों अपने फिल्म पठान को लेकर काफी चर्चा में बने हुए हैं। पहले ही इस फिल्म का टीजर रिलीज हुआ जिसे लोगों ने काफी पसंद किया। उसके बाद इस फिल्म का पहला गाना सामने आया जिसके आते ही विवाद शुरू हो गया। जी हां, हम बात कर रहे हैं पठान फिल्म के besharam rang गाने की। इस गाने के रिलीज होने के बाद से ही फिल्म विवादों में फंस गई। इस गाने के दौरान पहनी गई दीपिका पादुकोण की ड्रेस लोगों को पसंद नहीं आया, जिसको लेकर सोशल मीडिया पर काफी कुछ लिखा गया। इतना ही नहीं, कई राजनेता भी इस गाने को लेकर बोले। इन सब के बाद अब इस फिल्म के मेकर्स पर नए आरोप लगा है। तो बता दें कि आपको शाहरुख खान, जॉन अब्राहम और दीपिका पादुकोण की लीड रोल वाली फिल्म पठान एक बार फिर सुर्खियों में आ गया है। इस फिल्म के besharam rang गाने को लेकर अब नया विवाद सामने आ गया है। पाकिस्तानी सिंगर सजाद अली ने मेकर्स पर गाना चोरी का आरोप लगाया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सजाद अली ने कहा कि besharam rang गाना अब के हम बिछड़े गाने से काफी मिलता है। जानकारी के लिए आपको बता दें कि अब के हम बिछड़े सजाद अली का एक पुराना गाना है। पाकिस्तानी सिंगर की इस बात के सामने आने के बाद ही besharam rang गाना एक बार फिर चर्चाओं में बन गया। वहीं बताते चले कि एंटरटेनमेंट जगत के बड़े शाहरुख खान की फिल्म इसी साल पच्चीस जनवरी को रिलीज होने वाली है। पठान का फैंस काफी लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं। जानकारी के लिए भी बता दें कि इस फिल्म में सलमान खान कैमियो भी होने वाला है। ऐसे में काफी समय बाद जब शाहरुख और सलमान खान एक साथ नजर आएंगे। पठान के फिल्म के गाने besharam rang को लेकर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट कर जरूर बताएं और हमारे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।